नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे खबरों की। कोरोना वैक्सीनेशन के रिकॉर्ड 100 करोड़ गुरुवार को पूरा होने के एक दिन बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यानी कि आज सुबह राष्ट्र को संबोधित करने जा रहे हैं। प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से ये जानकारी दी गई है। पीएम मोदी की तरफ से लगातार देश के लोगों को वैक्सीन लगाने की जनता से अपील भी की जा रही थी। रिकॉर्ड वैक्सीनेशन का कीर्तिमान बनाने के बाद पीएम मोदी ने कहा था कि देश ने इतिहास रचा है। हालांकि उनके संबोधन को लेकर कई तरह के कयास भी लगाए जा रहे हैं, क्योंकि देश के सामने इस वक्त कई तरह के मुद्दे हैं। जिस तरह से कश्मीर में आतंकी गतिविधियां जारी हैं और पिछले 12 दिनों से एनकाउंटर जारी है, हो सकता है कि सुरक्षा के मद्देनजर भी वो बात करें, लेकिन उम्मीद है कि कोरोना वैक्सीनेशन जिस तरह से रिकॉर्ड स्तर पर पहुंचा है और एक ऐतिहासिक रिकॉर्ड बनाया भारत ने, इस पर जनता को संबोधित कर सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। इसके अलावा तमाम मुद्दे हो सकते हैं, चाहे वो सुरक्षा को लेकर हो या फिर कोरोना में वैक्सीनेशन में तो रिकॉर्ड बना है, लेकिन कोरोना भी पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है, तो आगे चलकर किस तरह की सावधानियां बरतनी है, इसको लेकर भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज देश को संबोधित कर सकते हैं। इसके अलावा आगामी त्योहार को लेकर भी वो लोगों से अपील करेंगे कि त्योहार को खुशी-खुशी मनाएं, लेकिन कोरोना खत्म नहीं हुआ है, तो ऐसे में कोरोना प्रोटोकॉल्स का भी पूरी तरह से पालन करें। तो कोरोना वैक्सीनेशन के रिकॉर्ड पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज जनता को संबोधित करने जा रहे हैं। करीब 10 बजे देश को संबोधित करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। कोरोना वायरस को मात देने के लिए चलाए जा रहे देशव्यापी टीकाकरण अभियान ने एक खास उपलब्धि हासिल कर ली है। देश भर में गुरुवार को टीकाकरण अभियान के तहत 100 करोड़ से ज्यादा corona vaccine की डोज लगाई जा चुकी है। वहीं देश की इस उपलब्धि में इंडिगो एयरलाइंस ने बड़ी भूमिका निभाई है। वो कैसे? दरअसल इंडिगो ने एक बयान जारी करते हुए बताया कि एयरलाइन ने 9 महीनों में corona vaccine के कुल सड़सठ दशमलव नौ शून्य करोड़ खुराक को ट्रांसपोर्ट करने में बड़ी भूमिका निभाई। इंडिगो ने दावा करते हुए बताया कि एयरलाइन ने 4,505 उड़ानों के माध्यम से 1,727 टन corona vaccine का ट्रांसपोर्ट किया है। एयरलाइन के बयान में कहा गया है कि इंडिगो ने सभी आवश्यक एहतियाती उपायों का पालन करते हुए इन उड़ानों का संचालन किया। इंडिगो के chief commercial officer William Butler ने कहा है कि हम देश भर में corona vaccine की 100 करोड़ खुराक लगाए जाने के लिए भारत सरकार को बधाई देना चाहते हैं। हम पिछले 9 महीनों में सड़सठ दशमलव नौ शून्य करोड़ वैक्सीन की डोज को सुरक्षित तरीके से ट्रांसपोर्ट करने के लिए और राष्ट्रीय टीकाकरण कार्यक्रम में योगदान करने में सक्षम होने के लिए सम्मानित महसूस करते हैं। विलियम बोटलर का कहना है कि देश में कोविड के टीकों का सबसे बड़ा ट्रांसपोर्ट बनना एक सम्मान की बात है।
जो हर महीने देश भर में लगभग 190 टन वैक्सीन कार्गो ले जाता है। हम राष्ट्र का समर्थन करने के लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध हैं और टीकों का ट्रांसपोर्ट तब तक करते रहेंगे जब तक देश पूरी तरह से स्वस्थ नहीं हो जाता है। तो देश में खुशी का माहौल है। कल किस तरह से आपने तस्वीरें देखी होंगी, जो तमाम ऐतिहासिक इमारतें थी उन्हें तिरंगा के रंग में रंगा गया था। ऐसी रोशनी लगातार बिखरी हुई नजर आ रही थी और देश जश्न मना रहा था क्योंकि देश ने कोरोना पर एक हद तक विजय हासिल कर ली है। हालांकि कुछ मामले सामने आ रहे हैं, लेकिन जिस तरह से लगातार वैक्सीनेशन रिकॉर्ड स्तर पर है, उससे ये जरूर कहा जा सकता है कि जल्द ही हम जो कोरोना है उस पर विजय पूरी तरह से हासिल कर लेंगे। तो इंडिगो ने एक खास भूमिका अदा की है। 4505 उड़ानों के साथ 1000 से ज्यादा टन corona vaccine का यहां पर उन्होंने ट्रांसपोर्ट किया है, जिसको लेकर उन्होंने ट्वीट करके काफी बधाई सरकार को भी दी है और देश को भी दी है। साथ ही इंडिगो की तरफ से कहा गया है कि जब तक देश को जरूरत है तब तक यूं ही वैक्सीन का वो ट्रांसपोर्ट करते रहेंगे ताकि आंकड़ा देश में कोरोना का शून्य हो सके।